जहिन दोस्तों स्वागत है आपका और आज का जो टोपिक है वो है जी विज्ञान जो N.C.E.R.T. सार संग्रव महेश बर्नवाल जी द्वारा लिखा हुआ है जो बहुत ही अच्छी किताब है और इसका मैं रोज वीडियो अब डालूँगा इसका मैं एक अलग प्लेलिस्ट बना दूँगा आज से तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को देखते हैं आज का टॉपिक जी विज्ञान है जो सभी प्रिक्षा में पूछा जाता है सवाल है कि विटी कल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है तो जानले जीए विटी कल्चर के द्वारा आज रखिए जेरनोट जेरनोट अलोजी के अंदरकात विद्धा वैस्था एम आयू विद्धी के परभाव का अध्यन किया जाता है आज रखिएगा और सारे सवाल इसी से बनते हैं सवाल जो है वो है वर्मी कल्चर में कोन सा कीट प्रजुक्त होता है तो वर्मी कल्चर म अंदरकात विद्धा का विद्ध्या अध्यविद्ध क्या जाता है प्फूलों के अध्यॅन को चाहते हैं तो फूलों को अध्य Dwi काते हैं प्फूलों का अध्यन को एंथोलोजी आज रखिएежд का सब्सक् Indian hun عाएं यहां बढ़ाईयेगा नहीं फूलaina आगे है जिवास्म बनसपती पले पेलियो बोटनी के अंद्रगत पादब जिवास्म का अध्यन किया जाता है और भिन संस्कृतियों के वेग्यानिक वीवरन के तुलनात्मक अध्यन को क्या कहा जाता है तो तुलनात्मक अध्यन जो होता है इसमें एथनोलोजी होता है यानि संस्कृति का जो करता है जो संस्क कहलाता है क्या कहलाता है औलेरी कल्चर के अंतरगत कहलाता है अस्तियों का ध्यन विज्ञान की किस साखा के अंतरगत होता है तो अस्टियोलोजी के अंतरगत होता है दुसरा है सर्पों का ध्यन किस विज्ञानिक साखा के अंतरगत क्या है तो सर्पेंटोलोजी सर्प से तो हाइड्रोपोनिक मिर्धा रहित पादब संबर्धन से संबर्धित है जंतु विज्ञान के अंध्रत किन जंतुओं का अध्यन किया आता है। पड़ेंगे जन्तू विग्ञान जू लोग य कि जनक अरश्तू है वन्सर्पति विग्ञान बोटनी के थ्यो फ्रेस्ट 네 शुच्मुजी विग्ञान माइक्रो बायलोजी के लुई पास्चर है और जिवानों विज्ञान बैक्ट्रियोलोजी के रोबर्ट कोच है और परतिरक्षा विज्ञान इम्म्यूनोलोजी का एड़वर्ड जेनर है और इन्हेंने चेचक के टिके की भी खोज किती आद रखिएगा और आजाईए वार्गी की अत्वा परिवर्तन जो है म्यूटेशन यूगोडी ब्रीज में और कवक विज्ञान जो है वो हैंट्रिच एंटन डी बैरी में और पादर शरी किरिया विज्ञान जो है इस्टिफन हेल्स में आद रखिएगा और आदुनिक बरस्पति विज्ञान जो है वो है केरोलस लिनियास औ और अंतस्त्रावी विज्ञान जो है उसका है थोमस एलवा एडिशन आद रखियेगा और अनुवनसे की का जो है वो ग्रेगर जोन मेंडल मतर के दानों पर किया था मतर के पोधों पर और आदोनिक अनुवनसे की जो है वो ग्रेगर जोन मंडल का लाते हैं और भारते पुरा विज्ञान के जनक M.O.P. आयंगर है और आद रखिएगा भारती परस्थिति की इंडियन एकोलोजी के जनक रामदेव मिश्रा है और उसदी विज्ञान के जनक हिपोक्रेटस है और सुचमदर्शी के जनक एंटनी वन लिवेन होक है सुचमदर्शी का और जिन्च किस्चा का एंडर्शन है आद रखिएगा उसके बाद है जनतु विज्ञान का जनक इसको बाद में देखते हैं घास विज्ञान जो है घासों का अधियन चलते हैं एलगोलोजी जो है सेवालों का अधियन होता है क्योंकि एलगा मतलब सेवाल होता है और एनाटोमी जो होता है आंत्रिक संग्रजना का अधियन इसमें होता है और एंथोलोजी जो होता है इसमें पुस्पों का अधियन होता है जीवानों विज्ञान में जीवानों का अध्यान होता है और ब्रायोलोजी में जो है ब्रायोफाइटा का अध्यान होता है आद रखेगा और कैस्टिलोजी जो है ये कैस्टिलोजी में पाधपों में रोग जन्नि गाठक पाधप कैंसर का अध्यान होता है और आद रखेगा डेंड्रो क्रोनोलोजी जो है व्रिक्षों की आयू का अध्यान होता है डेंड्रो क्रोनोलोजी में और डेंड्रोलोजी जो है व्रिक्षों की आयू का अध्यान होता है उसके बाद है ecology पोधों का वातावरण से संबंद का अध्यान इससे होता अब आजाई एकोनोमिक बोटनी जो है इसमें आर्थिक महत्य के पोधों का अध्यान होता है आद रखेगा दुस्षा है ethno botny जो है आदिवासियों द्वारा पादपों के उपयोगों का अध्यान होत यह जो एकोनोमिक बोटनी है इसमें आर्थिक महत्य के पोधों का अध्यान होता है और ethno botny में आदिवासियों द्वारा पादपों के उपयोगों का अध्यान होता है और forestry में जो होता है उसमें one का अध्यान होता है उसके बाद आजाई एदर exobiology जो है इसमें अनिक ग्र और माइक्रो बायोलोजी जो है सुचमजीवां का इसमें अध्यान होता है आध रखेगा अध्यान के बारे में भी है और इसको नीचे कर लेते हैं इसमें देखिए माइको बायोलोजी कवकों का वेग्यानिक अध्यान होता है माइको प्लाजमोलोजी जो होता है माइक्रो प्लाजमा का वेग्यानिक अध्यान होता है और नेमोटोलोजी जो होता है स्वे नेमेज टोड़स का पादपों के साथ संबन्दों का अध्यान होता है और आदर केगा पेलियो बोटनी जो होता है पादप जिवाश्मों का अध्यान होता है दुसरा है पेलिनोलोजी पेलिनोलोजी जो होता है पराग कनों का अध्यान होता है और तिस्सा है पैथोलोजी पादप रोगों का उपचारवा अध्यान होता है और पेराशिटालोजी जो होता है पोशाक तथा परजिवियों के संबन्दों का अध्यान होता है उसके बाद जो है फार्मेकोलोजी इसमें ओस दिय पादपों का अध्यान होता है और फीजियोलोजी जो होता है इसमें विभिन पादपों के जेविक क्रियाओं का अध्यान होता है उसके बाद है ट संट्रिक चिठावायोमन्टल में श्तित पादवों का अध्यन होता है अश्प्रेमयोमो ICE में वीजों का अध्यन होता है और हिलियोधेरीपी में स्रे के प्रवाव से चिकत rookie कि परुक्रिया का अध्यन होता है और है हाइड्रोपनिक जो है इस चाखा के अंदर का द्विना मिर्दा के बागवानी की जाती है एनोटोमी जो है पुछेदन के द्वारा शेरीरे में विवेदन रंगों की रचना का प्रदेशन करना होता है एन्थ्रोपलोजी जो हता है मानव जाती के सांस्कृति विकास ता अध्यान होता है एकोलोजी जो हता है जेविक वातारों से जीवों के विवेद संबन्दों का अध्यान होता है और एंडोकायनोलोजी अंतरस्रावी तंत्रों का अध्यान इसमें होता है और Embryology जो होताइस में भोड़नी संबर्दन का अध्यान होता है और दुसरा है Enzymalogy उत्प्रेरकों का अध्यान होता है और Entomology कीट पत्कों का अध्यान होता है और Genetic जो होताइस में जीवों की आनुवन सी लक्षन एव मुन की वनसागनिती का अध्यान होता है आद रखेगा इसमें तुलाशा थुनला आरा यह साफ आरा है हमेटोलोजी जो होताइस में रुधिर यम रुधिर संबंदी रोगों का अध्यान होता है हर्पेटोलोजी उभैचरयों सरी स्रिपों का अध्यान होता है और मैमोलोजी अस्तंधारियों का अध्यान होता है और माइक्रोबालोजी अत्ति सोच में जीवों का अध्यान होता है नियोरोलोजी तंद्र का अध्यान होता है और अर्नितोलोजी बक्षियों का द्यान होता है पैथोलोजी में रोगों की परकर्ती लक्षनों का द्यान होता है रेडियोलोजी में जीवों पर विग्रण प्रभाव का द्यान होता है और टेक्सोनोमी में जीवजातियों के नामकरण ये मर्गिकरण का द्यान होता है आध जेरेनोटो लोजिक आलाता है चली तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कॉमेंट कीजिएगा तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत